आज इस सीरीज का सिक्स एपिसोड है। उम्मीद है आपको सीरीज पसंद आ रही होगी। अगर आपने मेरे चैनल पे लव यू बेबी सीरीज नहीं देखी तो प्लीज़ उसे विजिट करें, क्योंकि वो सीरीज वाकई बहुत अच्छी है जो आपको ज़रूर पसंद आएगी। वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एपिसोड के स्टार्ट में हमें उथो को और मिकोतो को दिखाया जाता है। उथो कहती है कि मिनो तो ठीक है, तो मिकोतो कहता है कि उसका सुबह बुखार कम था, लेकिन वो अभी रेस्ट कर रहा है। उथो उसे अपना लंच देती है और कहती है मेरे पास और तो कुछ नहीं था, लेकिन ये तुम उसे दे देना, मैं उसे विजिट करना चाहती हूँ, लेकिन मैं चाहती हूँ कि वो रेस्ट करे। मिकोतो कहता है कि तुम बहुत ज्यादा अच्छी हो, तो उथो कहती है मेरे पास इतने पैसे ही नहीं थे, तो इतना तो मैं अपने दोस्त के लिए कर ही सकती हूँ। अगले सीन में हमें मीनोतो को दिखाया जाता है। वहीं मिकोतो आता है और उसे खाना देता है जो उडो ने दिया था, और मीनोतो से कहता है ये उडो ने दिया है, वो तुम्हें बाद में मिलेगी। वो लंच देखता है और उसे खाने लगता है और बस यही सोचता है कि वो ये चीज़ एक्सेप्ट नहीं कर सकता, क्या वो उडो के साथ नहीं खेलेगा, और सोचता है कि वो बचपन से उसके साथ खेल रहा है, जब वो छोटा था, जब उसकी मॉम करिश्मा के घर आई थी, तब से दोनों बहुत अच्छे दोस्त बन गए। अगले सीन में हमें नाकिडो को दिखाया जाता है जो मीनोतो से कहता है मुझे यकीन नहीं होता तुमने मुझे इतनी जल्दी बुला लिया। मीनोतो कहता है रिलैक्स, ये इतनी जल्दी भी नहीं है। वहीं मिकोतो भी खड़ा होता है। नकीडो कहता है कि क्या हुआ है, तो मीनोतो कहता है कि वो तो यहीं डेट पे आई है। नकीडो कहता है ये तुम क्या कर रहे हो, क्या तुम उसकी डेट खराब करना चाहते हो? मीनोतो कहता है हाँ। नकीडो मिकोतो से पूछता है तो मिकोतो कहता है बस वो डेट के बारे में सोच रहा था और ये सब कुछ हो गया। मीनो तो कहता है मैं उनकी लड़ाई करवाना चाहता हूँ और उनका ब्रेकअप भी। वहीं उसी लड़के के पास उथो आती है। मीनो तो कहता है ये वही ड्रेस है जो मैंने उसे चूज करके दी थी। इस लड़के का नाम मोरिता है, जिसे उथो उल्टे उल्टे नाम से बुलाती है। तो वो कहता है मेरा नाम मोरिता है, लेकिन कोई बात नहीं। उथो कहती है हम किसी ऐसी जगह जा सकते हैं जहाँ पैसे ना लगे, क्योंकि मेरे पास पैसे नहीं है। मोरिता कहता है कोई बात नहीं, ये सब कुछ मेरी तरफ से होगा क्योंकि मैं तुम्हारा बॉयफ्रेंड हूँ, जिससे उथो बहुत ज्यादा खुश हो जाती है। ज़ाहिर है फ्री का खाना मिले तो कोई खुश नहीं होगा। दोनों एक रेस्टोरेंट में बैठते हैं जिसे मीनोतो भी घूर घूर के देख रहा होता है। नकीडो कहता है तुम थक नहीं जाते उसे देखते देखते। मोरिता और उथो बातें कर रहे होते हैं। मीनोतो मिकोतो से कहता है तुम चले जाओ उसके पास और उसकी पैंट उतार दो, लेकिन मिकोतो कहता है कि ये तो गलत है। नकीडो मीनोतो से कहता है मोरितो ने अपनी फीलिंग्स के बारे में उथो को बताया है, क्या तुम्हें दुख नहीं होता उनका रिलेशन तोड़ने में? तुम और किसी के बारे में सोचो ना सोचो, करिश्मा के बारे में तो सोचो। और मीनोतो को समझाता है कि अगर तुम्हारी गर्लफ्रेंड होती तो फिर क्या होता। अगर लड़कों के बारे में सोचा जाए तो लड़कियां बहुत ज्यादा पॉजिटिव होती हैं। नकीडो कहता है कि मेरी एलिमेंट्री स्कूल में एक गर्लफ्रेंड थी और मेरे पड़ोस में ही एक मेरी दोस्त भी थी, लेकिन वो मुझे उससे बात करने नहीं देती थी। वो मुझ पे हर वक्त चिल्लाती रहती थी, जिससे तंग आकर मेरा ब्रेकअप हो गया। अब वो अपने रास्ते और मैं अपने रास्ते। जब एक लड़का लड़की डेट पर जाते हैं तो वो किसी के बारे में नहीं सोचते। बड़े भी तो ऐसे ही होते हैं, लेकिन अभी भी तुम्हारे पास टाइम है। वो तुम्हारी दोस्त है, ऐसा नहीं है कि तुम उससे बात नहीं कर सकते। तुम्हें थोड़ा वक्त मिलेगा, लेकिन वक्त ज़रूर मिलेगा। आहिस्ता आहिस्ता तुम इस चीज़ के आदी हो जाओगे।
सब रिलेशंस ऐसे ही होते हैं। वो उथो को देखने लगता है और कहता है, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा। मीनो तो सोचता है, क्या इस छोटी सी बात से हम दोनों बात नहीं कर सकते, खेल नहीं सकते? और मीनोतो को उथो के साथ गुजारा हुआ वक्त याद आ रहा होता है। मीको तो कहता है, हम भाई हैं, अगर हमारी शादी भी हो गई तो हम एक साथ रहेंगे। मीनो तो कहता है तो जाओ कहीं जाके शादी कर लो। नकीडो मीनो तो से कहता है तो क्या तुम मुझे बताओगे कि तुम उथो के साथ कैसे रहोगे? नकीडो कहता है कि तुम और उथो डेट कर लो। मीनो तो हैरान होता है और उथो के बारे में सोच रहा होता है कि अगर मोरितो की जगह मैं वहाँ बैठा होता तो क्या होता। उसी के साथ हमारा आज का एपिसोड एंड होता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।